तो चलिए दोस्तों बना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं इस वीडियो के अंदर हम एक से ज़्यादा शेयर्स को कवर कने वाले हैं तो वीडियो में आंकरी तक बने रहिएगा सबसे पहले बात कर लेते हैं Tata Group की कंपरीए Tata Power के बारे में जहां पर आज की दिन कोई बड़े मुवेनट तो हमें देखने को नहीं मिल रहे हैं लेकिन जैसा कि अपको पता है कि समर का सीजन स्टार्ट हुचुका है पावर की डिमांड पिक सीजन पर हमें देखने को मिल रही है टाटा पावर को लेकर एक बड़ी अपडेट से हमें आते वे देखने को मिल रही आप देख सकते हैं टाटा पावर डिसकॉम आम साइन 200 मेगावर्ट हाइडरो पावर पैक्ट विद अन्वी विएन टाटा पावर के अंदर खरीदारी के रखिये तो 210 रुपे के रेजिस्टेंस को दियान में रखते वे और 185 रुपेज के स्टॉप लॉस को लेकर चलते वे आप यहाँ पर अपनी पोजिशन को होल्ड करते वे चल सकते हैं अकली ते अनदर शीर के बारा में जिसका नाम है वेदानता लिमिटेट लास्ट इडिंग सेशन में याने कि आज की दिन वेदानता लिमिटेट के अंदर हमें एक प्रतीशत के अपसाइड मुवमेंट देखने को मिल रहे हैं डिवेदेट किंग कंपनी ने आज की दिन एक बड़ी अनाउंसमेंट करी है जापर वेदानता लिमिटेट ने क्लियरली मेंशन किया है कि वेदानता लिमिटेट जॉइन्स 20 कॉरियन डिस्पलेट फर्म्स फॉर एलेक्रोनिक्स मैनुफेक्चरिंग हब इन इंडिया तो इंडिया के अंदर मैनुफेक्चरिंग हब को स्टेबलीश करने के लिए 20 कॉरियन फर्म के साथ में यहाँ पर वेदानता ने हाथ मिलाया है यानि की पार्टनर्शिप करी है अल्टिमेटली इससे वेदानतों को काफी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा और अगर आप व इंवेस्टर्स को रिटन के कंपरेजन में डिविडेंड से ही काफी अच्छी इंकम जनरेट कर देती है तो यदि आपको डिविडेंड स्टॉक्स पसंद है तो आप वेदानता के साथ में डाफिनेटली जा सकते हैं बात करते हैं अनदर शीर के बारा में जिसका नाम हिंद इंदुस्तान एरोनोटिक्स लिमिटेट के अंदर देखने को मिल रहे हैं बाकरे विद इंदुस्तान एरोनोटिक्स लिमिटेट को लेकर क्या बड़ी अपडेट निकल कर आ रहे हैं तो HAL and PFC Lead Race for MSCI Index and Adani Total Kotak Bank in Focus 2 तो याने की इन चार कंपनियों के नाम हमें MSCI Index के अंदर हमें HAL के अंदर काफी अच्छे टार्गेट दिखने को मिल सकते हैं हलागे बीचले एक साल में HAL ने काफी शांदा रिडन्स अपने इन्वेस्टर्स को बना कर दिये हैं तो यदि अपने HAL के अंदर खरिदारी कर रखिए तो यहाँ पर भी आप अपनी पोजिशन को hold करत देवें चल सकते हैं बतकर लेते हैं नेक शेर के बारे में जिसका नाम है एंजल वन लिमिटेट आज के दिन कंपरी ने अपने क्वाटर फूर के रिजल को डिकलेर कर दिया है साथी साथ डिविडेंड को लेकर भी अनौंसमेंट करिए हैं HAL की तरफ से 4 रूपे पर शेर क डिविडेंड अपने शेर होल्डर के लिए डिकलेर किया गया है और साथी साथ इस स्मॉल के कंपरी के फाइनिंशल रिजल भी हमें बहुत ही शांदर देखने को मिल रहे हैं अगर HAL के रिजल की बात करें तो कंपरी ने जो यहां पर टोटल इंकम जनरेट करी है वो 831 करो profit में भी काफी अच्छी जंप हमें देखने को मिल रही है 200,625 करोड रूपए की Total income कंपनी ने quarter 4 के अंदर generate करी है जो कि काफी शांदर हमें देखने को मिल रहे है जिसके चलते कंपनी के अरुची रेशो में भी काफी ऑच्छी जंप है तो angel 1 Limited के अंदर भी अगर आपने ख I did it